Okay guys, welcome back to today's video and hope so that all of you are doing well. और आज के वीडियो में हम देखेंगे ppr और थोड़े जो रिफ्यूज़ल्स आए थे वो। तो ये एक मेरे साथ एक हमारे फ्रेंड ने शेयर की थी कि one of my friend got refusal today 3:42 AM। File उन्होंने लगाई थी 7 मई को, उनका मेडिकल हुआ था 6 अप्रैल को, उनका मेडिकल अपडेट हो गया था 4 जून को, उनका biometrics हुआ था 24 जून को, उनको BVL and refusal आ गया 28 जून को और उनका रीज़न आया था two universal reason that you guys already know, जो हमारे दो है रीजंस वही, ये अगर आपको देखना हो तो ये रहे उनकी reasons. I am not satisfied that you will leave Canada at the end of your stay and given your previous education or employment, I am not satisfied that the motivation to pursue the particular program at this point in time in Canada is reasonable, refused under R2161B. Okay, so ये आपने देखा, ये कॉमन रीज़न सबको अभी आ रहा है। फिर दूसरा है टाइमलाइन, मई 27 को इन्होंने लगाई थी फाइल, उनका 28 मई को biometrics लेटर आया था, 24 जून को अभी biometrics उनका हुआ था, 25 जून को उनको कॉरेस्पॉन्डेंस लेटर आ गया और 27 जून को उनकी ppr आ गई। सो कॉन्ग्रेचुलेशंस इनको यार। फिर दूसरी ये भी 27 जून की ppr है कल की, उन्होंने फाइल लगाई थी 12 मई को, उनका मेडिकल अपडेट हुआ था 10 जून को और उनका biometrics अपडेट हुआ 23 जून को और उसी दिन उनका हुआ होगा एंड उनको ppr आ गई 27 जून को। सो इनको भी कॉन्ग्रेचुलेशंस। और अभी ये जो आप देख रहे हो ये बहुत इंपॉर्टेंट, मेरे साथ एक बच्चे ने, एक स्टूडेंट ने व्हाट्सएप के ऊपर मैसेज शेयर किया था कि उनका फाइनल डिसीजन में शो कर रहा है कि your application was approved, you need to send us your valid passport to finalise. और अगर आप इधर देखो तो सिर्फ कॉरेस्पॉन्डेंस लेटर ही उनके पास आया, अभी तक ppr उनको नहीं आई। अगर इधर भी देखो तो we are processing your application, we will, ऊपर इधर जो एप्लीकेशन स्टेटस होता है इधर ये ऐसा दिखा रहा है कि we are processing और इधर ऐसा दिखा रहा है कि your application was approved. तो अगर आप में से किसी भी स्टूडेंट को पता हो कि अगर आपके पास आपके साथ या तो अगर आपके कोई फ्रेंड सर्कल में ऐसा कुछ हुआ हो तो ज़रूर बताइए कमेंट में। मुझे तो ऐसा लगता है it will be a technical issue और I think so like ऐसा कुछ ही होगा। फिर ये दूसरा अगर हम देखें तो ये course my full timeline course इनका था business management, college Saskatchewan polytechnic, medical 25 अगस्त को हुआ था। फर्स्ट उनका एप्लीकेशन 15 सितंबर 2020 को उन्होंने किया था, उनका biometrics हुआ था 12 नवंबर 2020 को और उनको रिफ्यूज़ल आ गया 1 मार्च को। फिर उन्होंने दूसरी बार एप्लीकेशन की 17 मई को, उनका BVL आ गया 28 मई को और उनको फिर से रिफ्यूज़ल आ गया 26 जून को। और इनका भी वो जो टू जनरल रीजंस होते हैं will not leave Canada and the program जो मैच नहीं होता वो। सो ये थी आज की timeline जो मेरे साथ स्टूडेंट्स ने शेयर की थी। तो अगर आपकी भी ppr आती है तो मुझे ज़रूर शेयर कीजिए, नीचे मेरा नंबर होगा व्हाट्सअप पे, उसके ऊपर आप मुझे शेयर कर सकते हो so that I can share here. और कोई भी इन्फॉर्मेशन आपको शेयर करनी है तो भी उधर शेयर कर सकते हो, अगर आपको कोई भी क्वेरी हो तो भी आप उधर शेयर कर सकते हो। And that's all for today's video. अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो ज़रूर लाइक कीजिए, कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट में लिख सकते हो। एंड अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके हमारी कम्युनिटी का पार्ट बन जाइए। And that's all for today's video. Thanks for watching and I hope it helps.
Then you hit your teens, life ain't really what it seems. Try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the